जहन साथियों वीडियो में आप सभी का स्वागत है ये वीडियो उन लोगों के लिए इंपोर्टेंट होने वाला है जो सेना भरती की त्यारियां कर रहे हैं लेकिन यहां मैं ये बात भी क्लियर कर देता हूँ ये सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट उन लोगों के लिए होन वाले हैं साथ ही साथ ये वीडियो मेरी उन बहनों के लिए भी इंपॉंटेट होने वाला है जो भरतिय सेना में जाकर देश की सिवा करना चाहती है लेकिन जैसा कि हम जानते हैं कि फिमेल्स के लिए जितनी भी हमारी आर्मी के तरफ से पोस्टें अनौंस की जाती है उन में वीडियो पोस्टें बहुत कम रहती है और यदि मैं बात करूं कॉट आफ की तो कॉट आफ इसकी 90% से अधिक जाती है और बहुत सारी मेरी बहने ऐसी है जो देश सेवा करना चाहती है से बर्दी पहन के लेकिन वो उस प्रसेंटेज की वज़े से रह जाती है तो आप सभी के लिए ये वीडियो काफी important होने वाला है क्योंकि दोस्तों यदि भगवान आपका एक रास्ता बंद कर देता है तो आपके लिए दूसरा रास्ता खोल देता है बस यहां जरूरत होती है उस दूसरे रास्ते को पहचानने की और उसके उपर चलने की और सफलता आपके कद स्टाफ सेलेक्शन कमिशन की तरब से अभी यहां पर प्रशन यह उठता है कि इस फॉर्म को कौन भर सकता है तो मेरे ऐसे भाई जिनकी उमर 18 से 25 साल के बीच में हैं वो इस फॉर्म को फिल अप कर सकते हैं और मेरी ऐसी बहने जो उस लाइन में जाना चाहती है वो भी इस ससी की तरफ से BSAF ITBP SSC में डिफरेंट तरफ की पोस्टे एनांस की गई है और यह पोस्टें बहुत ही ज्यादा है और इसमें हमारी 25,000 के आसपास पोस्टें हैं बहुत ही ज्यादा पोस्टें हैं तो यदि आप आर्मी में जो है ओवरेज हो चुके हैं या आपका आर्मी में selection नहीं हो पा रहा है तो आप SSE को चुन सकते हैं उसके माध्यम से भी आप देश की सिवा कर सकते हैं और पेरा मिल्टे का हिसा बन सकते हैं अभी यहां बात यह आती है कि किस तरीके से SSE का process रहता है तो SSE का जो process रहता है वो इंडियन आर्मी से बिल्कुल अलग रहता है इंडियन आर्मी में अगर मैं बात करूँ तो सबसे पहले हमारा physical test होता है लेकिन SSE में हमारा होता है return test तो SSE का form भने के लिए आपको अगर मैं height की बात करूँ तो first of all आपने height अपनी देख लेनी है लड़कों का आपका 175 cm के आसपास है और लड़कियों का है आपका 157 cm के आसपास रहेगा वही इसको fill up कर पाएंगे और age तो मैंने आपको बता दी 18 और 24 के बीच में तो अभी जो इसका जो first stage दोस्तों आता है वो आता है return test का तो यदि आप SSC की तियारी कर रहे हैं और आप सिर्फ physical की तियारी कर रहे हैं तो उसको छोड़ दे क्योंकि यदि आपकी return की तियारी नहीं होगी आप return में compete नहीं कर पाएंगे ये merit में जगा नहीं बना पाएंगे तो उसको फीजिकल तियारी का कोई फाइदा नहीं है तो चलिए first of all हम बात करते हैं return की तो दोस्तों return जो आपका है वो 100 marks का होने वाला है इसमें आपको 4 portion में question आने वाले है 25 question आपको journal awareness और reasoning के आएंगे 25 question आएंगे आपको mathematics के 25 question होंगे हिंदी और English के और जो 25 question जो बच गए आपके वो बच गए आपके जी के क्या तो यहां आप इस बात को समझ लें यदि आप math से भागते हैं तो आप SSC के through सेना में जाने का सपना भूल जाएए क्यूंकि math और reasoning के आपको 50 प्रश्ण आने वाले हैं तो आप अपनी त्यारियों में अभी से जुट जाएं और दूसरी बात यहां आती है यदि मैं army के return की बात करो तो होता है हमारा OMR sheet पे लेकिन SSC का जो return होगा वो एक computer based होगा उसमें आप जब आपका जैसे return शुरू हो गया तो एक मीना डेड़ मीना आपका return चलता रहेगा उसके बाद according to question paper आपकी journal line decision होगी उसके बाद आपकी merit बनेगी और उसके बाद आपका selection होगा physical test के लिए तो पहली stage आपको पार करनी होगी जिसको हम कहते हैं return test और return test में आपको merit में आना पड़ेगा और पिछली साल की बात करूँ तो merit हमारा 70 के आसपास था लेकिन आगे मैं बात करूँ तो इस बार post पिछली बार से कम है तो merit आपका ये मान के जले 75 प्लस जा सकता है जनरल के लिए बाकियों का इससे कम ही होने वाला है जहां तक expectation है तो अभी आपने return qualify कर दिया उसके बाद होगा आपका physical तो physical के लिए क्या होगा अगर मैं लड़कों की बात करूँ तो लड़कों के लिए होने वाली है 5 km की race और लड़कियों के लिए होने वाली है 16-100 मीटर की race जो लड़कियों ने qualify करनी है साड़े 6 मिनट में साड़े 6 नहीं साड़े 8 मिनट में रहेगा साड़े 8 मिनट में लड़कियां उसको qualify करेंगी return के साथ आपका जो physical test होगा running होगी उसके साथ साथ आपका physical measurement भी होगा जिसमें आपकी height मापी जाएगी ठीक है आपका chest मापी जाएगी ठीक है आपका weight मापा जाएगा उसके बाद आप जो है medical के लिए आगे जाएगे उसके बाद आपका full medical रहेगा medical qualify होने के बाद जो है overall जो merit बनेगी उस merit के अधार पर आपका selection SSC में होगा दोस्तों बहुत सारे हमारे SA candidate रहे हैं जो GD में जो है अपने seat reserve नहीं कर पाए पकी नहीं कर पाए लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी और उन्होंने last year जो SSC का selection हुआ था उसमें अपने seat पकी कर दी है यहां आपने एक वाद का ध्यान रखना है यह नहीं सोचना है कि हमारा test की date आ जाएगी हम उससे पहले पड़ेंगे मैं clear कर देता हूँ क्यूंकि फिर से बोल रहा हूँ SSC का जो return चलता है वो हमारा लगबग एक से डेड़ मिने तक चलता रहता है कहिएं का आज होगा, कल होगा, परसों होगा अभी आपकी किसमत की बात है ताकि आपकी त्यारी अच्छे से हो पाए और अभी से आप त्यारीों में जूट जाये तभी आप SSC में सीटरली जर्व कर पाएंगे और काफी सारे बच्चे हमारे ऐसे रहते हैं जो प्लस्टू के बाद, दस्वी के बाद अपने पूरी दो-तीन साले होती है, उसे ना भरती के लिए लगा देते हैं, बाई चांस अगर वो रह गए हैं, तो उनके लिए तो ये एक गोल्डन चांस है, ये एक संजिवनी बुटी है अपना फ्यूचर बनाने की, और मेरे ऐस साथी, जिनकी उमर अभी 21 वरस से कम है, वो आर्मी भरती की तियारी कर रहे हैं, तो वो भी SSE में अप्लाई कर सकते हैं as a security, अगर जिदी में नहीं हो पाए आर्मी में, तो आप SSE में आप ट्राई कर लें, उमीद करता हूँ कि आपको हमारे वीडियो अच्छा लगा होग यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलता रहेगा, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय वारत